The Ranveer show clips में आपका स्वागत है, जहां आप झट झट से बहुत कुछ सीख सकते हो। आप हमेशा एक बहुत स्मार्ट Actor थे, पर दुनिया आपके लिए रेडी नहीं थी। सॉरी, ये थोड़ी कठोर बात है।
हाँ, मतलब आप एक तरीके से कह सकते हो, दुनिया से ज़्यादा इंडस्ट्री जो है, इंडस्ट्री ने शुरू में ही कह दिया था मुझे, बहुत सारे डायरेक्टर्स ने, यार मुझे हमें नहीं पता कि यार तुम्हें तुम्हारा करें तो क्या करें। तो मुझे बात समझ में आ रही थी, because ए मैं ना हीरो दिखता हूँ ना विलन कम्प्लीटली दिखता हूँ, और, और दूसरा ये कि जो मैं करना चाहता था वो उनके पास था नहीं। लेकिन मैं राजनीति से पहले मैं ऑलरेडी जो है काम मांगना शुरू किया था अपने अपने, क्योंकि काम था नहीं तो काम मुझे मांगना पड़ता था। रोज़ सुबह मैं जब नहा धो करके अपने सारे योग ध्यान एक्सरसाइज, नहाना धोना, पूजा पाठ करना करके ना नए कपड़े पहन के परफ्यूम लगा के मैं सोफे पे बैठ के मैं काम मांगता था। तो मेरे लिए वो ऑफिस था, काम पे जाना था, काम पे जाना था। काम पे कहाँ जा रहा हूँ? सोफे पे जा रहा हूँ जहाँ बैठ करके मैं काम मांगूंगा।
वाह,
To feel good about myself. It was a tough time, but मैंने उसको आ, शायद मुझे अच्छी अच्छी समझ उस समय आई कि मैं हर दिन तैयार होके बैठूंगा, चाहे मैं भले कहीं नहीं जा रहा हूँ, मैं ट्रैक पैंट में नहीं रहूँगा, मैं अच्छे कपड़े पहनूंगा, मैं परफ्यूम लगाऊंगा कि मैं काम करने जा रहा हूँ, क्योंकि सोफे पे बैठ के मैं काम ही मांग रहा हूँ, वो भी काम है।
ये होती है Bihari Majbooti.
<laughs> बिहारी जिद।
बिहारी जिद, Bihari Majbooti, बिहारी घिसाई।
<laughs>
छोटा सा एक मेंशन करना है मुझे, आ, मेरे भाई जैसा इक्लिप्स नोवा, वो आई I T में आ, पढ़ रहा था।
हाँ कर दो। हम्म हम्म
मैं आई I T Delhi गया एक शो के लिए, जो भी वो शो को होस्ट कर रहा था, उसमें मुझे कुछ दिख गया।
हम्म हाँ।
वो ओरिजिनली बिहार से, आ, और मैंने उसको बोला था कि आपके साथ कभी तो हमें काम करना है।
हाँ। हाँ।
फिर जब पैंडेमिक आ गया, एक प्रोजेक्ट था, उस प्रोजेक्ट की वजह से उसे मुंबई बुला लिया और वो मेरे गराज में रहता था।
हम्म हम्म हाँ बिल्कुल।
Bihari Majbooti. आ, उससे मैंने बहुत कुछ सीखा, उसने मुझसे बहुत कुछ सीखा, आ, और अब वो बहुत वायरल जा चुका है रील्स के थ्रू, उसके म्यूज़िक करियर में।
हम्म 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 क्या बात है।
मतलब क्योंकि म्यूज़िक इंडस्ट्री में अब सोशल मीडिया एक स्किल बन चुकी है, तो वो सोशल मीडिया पहले से जानता था, और म्यूज़िक एक ऐसी चीज़ है जो इम्प्रूव करते जाती है।
हाँ। हम्म बिल्कुल। हम्म
और वो बहुत मतलब बहुत डेडिकेटेड आर्टिस्ट है, उसका करियर बहुत आगे जा रहा है अब।
हम्म
पर मैंने उसकी बिहारी मजबूती को बहुत पास से देखा है कि किस तरह से सोता था वो, चार बजे उठ के गाने को कंपोज करता था, now he is exploding.
हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। वाह वाह।
तो ऑनेस्टली uh, जब मैंने इस एपिसोड का थीम डिसाइड किया वो मेरे दिल में था और मैंने उससे भी इस एपिसोड के बारे में पूछा।
मैं हर किसी को कहता हूँ यार अपनी ज़िंदगी में ना तीस साल की उम्र तक सिर्फ घिसाई करो, बहुत इतनी मेहनत करो, इतनी मेहनत करो, इतना मतलब you should just forget about everything, should be secondary. आपकी मज़े मज़ा जो है ना वो सेकेंडरी हो जाना चाहिए।
जी।
आप बिल्कुल मज़ा कीजिए क्योंकि उम्र है, आ, हमने भी किए हैं, लेकिन पूरा दिन जो है ना, पूरा दिन डेडिकेटेड होना चाहिए आपको अपना क्राफ्ट सीखने के लिए। सिर्फ सीखो सीखो तीस साल तक। बाद में जो आपने तीस साल तक उम्र में तक किया है ना, उसी को आप आगे लेके जा रहे होते हो। तीस साल तक ये सोचो ही नहीं कि आप कितने घंटे सोए कितने घंटे नहीं सोए, क्योंकि आप यंग हैं, आप यंग हैं और आप अफोर्ड कर सकते हैं, आपकी बॉडी अफोर्ड कर सकती है वो सारे टॉर्चर को।
हम्म हम्म
तीस साल की उम्र तक अगर आपने अपने आप को आग में झोंक दिया ना, फिर ज़िंदगी जो है आपको आपको संभाल लेगी उसके बाद।
हम्म
तो ये जिन महाशय की बात आप कर रहे हैं, ये कितनी अच्छी बात है, कितनी अच्छी बात है कि सुबह चार बजे से वो म्यूज़िक क्रिएट करते हैं, चार बजे से वो आदमी लगा हुआ है, अपने रियाज में लगा हुआ है, उससे कुछ क्रिएट हो रहा है तो उसको आगे लेके जा रहे हैं, और इनका बहुत भला ही होगा। मेहनत, इतनी मेहनत करने वाला कोई भी आदमी आ, ऐसा नहीं हो सकता है कि वो उदास रहे।
आ, मुझे खुद बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म मिलता है क्योंकि मैं मेहनत के बारे में ज़्यादा बात करता हूँ। <laughs> पर मैं मानता हूँ कि ग्रोथ आपको बैलेंस के साथ मिलेगी नहीं, थोड़ा सा अनबैलेंस रहना पड़ता है ग्रोथ के लिए।
हाँ जी, नहीं नहीं, देखिए आलोचना और और आप आपकी तारीफ़ दोनों साथ साथ चलती है,
जी जी।
दोनों साथ साथ चलती है। और आलोचना और तारीफ़ के बारे में मैं आपको एक बात बताता हूँ, शायद आपको अच्छा लगेगा। जब एक स्टेडियम में एक बॉलर बॉलिंग कर रहा होता है ना, तो दोनों का क्रिटिसिज्म हो रहा होता है। बॉलर ने बॉलिंग किया और ऑफ स्टंप से मिस होकर के चला गया, तो सब लोग क्या बोलते हैं, अरे यार थोड़ा सा अंदर खींचना चाहिए ना इसको। और बैट्समैन ने बैट चलाया, वो मिस हो गया, तो कहते हैं यार ये जो है ना, इसका ऑफ ऑफ साइड बहुत ख़राब हो रहा है। लेकिन स्टेडियम में बैठा हुआ कोई भी आदमी खेल नहीं रहा है,
हम्म
कोई खेल नहीं रहा है, कोई वो एक सौ चालीस की स्पीड से आती हुई बॉल को महसूस नहीं कर सकता है।
जो बैट्समैन महसूस कर रहा है, और कोई भी आदमी उस बॉल को ग्रिप नहीं कर रहा है और उसको पता नहीं है कि वो ऑफ स्टंप से क्यों मिस हो रही है, बार बार बॉल क्यों दूर जा रही है। मे बी वो उसका ग्रिप जो है सही नहीं बैठ रहा है, शायद ड्यू उस पर ज़्यादा लगा हुआ है, शायद उसके हाथ से वो बॉल जो है सही ढंग से थ्रो नहीं हो रही है, वो फिसल रही है वो ग्रिप। कई सारी चीज़ें होती है जो बॉलर महसूस, या फिर उसके निगल हो रहा है टखने में, एंकल में या नी में, कुछ तो हो रहा है जो आप महसूस नहीं कर सकते हो। आप क्या कर रहे हो? आप स्पेक्टेटर हो। सो दुनिया जो आपका काम नहीं कर रही है ना, वो स्पेक्टेटर है।
हम्म स्पेक्टेटर का काम ही ये होता है।
स्पेक्टेटर का काम ये होता है।
हम्म
तो वो कुछ लोग आपकी उसमें आलोचना कर रहे होंगे, कुछ लोग आपकी तारीफ कर रहे होंगे, लेकिन आपका काम है खेलना। आपका काम है कि दूसरी बॉल पे ध्यान देना, दोनों के लिए, बैट्समैन के लिए भी और बॉलर के लिए। अगर आप उस पर फोकस करके रखोगे तो मुझे लगता नहीं है कि आ, आपको चीज़ें ज़्यादा अफेक्ट करती हैं, ज़रूर करती हैं, बड़ा ह्यूमन है, लेकिन ज़्यादा अफेक्ट करेंगे, because then you don't have time, then you are focusing on the second ball, right?
ओम नमः शिवाय।
ओम नमः शिवाय।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।